Sura mere majjapamma daṭṭhāna veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ.
समण संघ हमारा संघ। यहाँ हम समण संघ की जुड़ने और जोड़ने की सारी बातें बताते हैं और उन बातों पर भी चर्चा करते हैं जो हमारी सोच से भी परे हैं। इससे हमारी सोच बढ़ती है और हमें पता चलता है कि समण संघ से हम क्या-क्या ले, ले सकते हैं और क्या-क्या दे सकते हैं। आज का जो दिन है वो है नरक चतुर्दशी या नरक चतुर्दश। चतुर्दश मतलब दस और चार यानी चौदहवां दिन। नरक का मतलब होता है नर से संबंधित, नर के। नरक का मतलब हेल नहीं है, दोजख नहीं है, क्योंकि दोजख को पाली के अंदर निरय बोलते हैं। निरय, निरय मतलब जो नीचे की तरफ जाता है। तो नरक का मतलब है कि नर से संबंधित कोई रात है चौदहवें दिन की, जो कत्तिक अमावस्या को आने वाली है, यानी कि जो कत्तिक की अमावस्या है उससे पहले आने वाली है। तो आज अमावस्या की पूर्व संध्या है, यानी पूर्व रात है, पूर्व रात है। तो जैसा कि इसकी तैयारी के बारे में कहानियां चलती हैं कि आज के दिन लोग चावल, गुड़, शहद और दूध, इन सब चीज़ों से मिलके लड्डू टाइप का कोई आइटम बनाते हैं जिसमें तिल भी डालते हैं, क्योंकि तिल अब खाने शुरू हो जाएंगे, तिल गर्म होते हैं खाने के लिए, तो तिल का सेवन आरंभ हो जाएगा। भारत में गर्म पदार्थों में तिल सबसे प्रमुख है। सर्दियों में तिल खाना, तिल के लड्डू, तिल के पेड़े, तिल की बहुत सारी चीज़ें और तिल का तेल। तो तैयारी क्या चल रही है और किसकी तैयारी चल रही है, क्योंकि आज के दिन जितने भी नर हैं वो अपने अपने दूर दूर के जो घर हैं या जो उनके खेत खलियान हैं या जो उनके रास्ते हैं उन पे दिया भी जलाते हैं, यानी रोशनी भी करते हैं। लोग इसको छोटी दिवाली भी बोलते हैं। छोटी दिवाली मतलब दिवाली से पहले का दिन। इसका मतलब दीपावली पे जो काम होना है उस काम का लगातार अभ्यास चल रहा है और दीपावली वाले दिन जो काम होना है उसकी तैयारियां चल रही हैं। चावल बनाना, चावल खाना, रास्ते साफ करना, रास्तों में दिया लगाना, आज के दिन का इतना काम है, खरीदारी वगैरह का या इंतजाम करने का। और जो लोग आज भी करते हैं, चाहे वो शहरों में हैं चाहे गांव में हैं, पर सारी तैयारी आज करते हैं ताकि कल के दिन को, दीपावली के दिन को अच्छी तरह से मना सकें, अपने परिवार के साथ रह सकें, खा सकें और आराम से बात कर सकें।
ये परंपरा कोई ज़्यादा पुरानी परंपरा नहीं है, ज़्यादा पुराना कोई फेस्टिवल नहीं है, क्योंकि बुद्ध के इतिहास में ऐसे फेस्टिवल मिलते नहीं हैं। कहीं तो जिक्र होता, कोई तो जिक्र होता, पर जिक्र मिलता नहीं है। पर फेस्टिवल है, उत्सव है और उत्सव को आम जन ही मनाते हैं। थोड़े से एरिया में कहीं मनाते होंगे, मगध के आसपास में, कपिल वस्तु के आसपास में, पर प्रचार प्रसार से पूरे देश में मनाते हैं और पूरे देश में ही चलता है। और कल दीपावली का भी फेस्टिवल लोग मनाएंगे। तो दीपावली पे एक लक्ष्मी पूजन के नाम से फेस्टिवल उत्सव होता है। दरअसल पूरे तीन दिन की जो कहानी है वो लक्ष्मी पूजन पे आके सिमट जाती है। बहुत सारे लोग अपने घर के दरवाजे खोल के रखते हैं ताकि वहाँ लक्ष्मी आए और उनको कुछ दे जाए, लक्ष्मी रूठ के ना चली जाए, क्योंकि लक्ष्मी का जो प्रतीक है वो महिला का प्रतीक मानते हैं और ये मानते हैं कि वो महिला का प्रतीक जहाँ आएगा या वो महिला जहाँ आएगी वहाँ धन धान्य और पैसा ऐश्वर्य सोना चांदी हीरे बरसेंगे। पर कई बार लक्ष्मी माता नहीं आती, चोर पिताजी आ जाते हैं और ऐसी खबरें भी आती हैं कि खुला दरवाज़ा देखकर चोर सारा माल लेकर चले गए। तो भी कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि लक्ष्मी उनकी किसी चली गई तो लक्ष्मी कहीं आई कहीं चली गई, बात पूरी हो गई। तो इसमें एक मुहूर्त निकालते हैं, मुहूर्त निकालते हैं कि इतने बजे से लेके इतने बजे तक आपको लक्ष्मी पूजन करना है। लक्ष्मी के बारे में मैंने बताया था कि जो लक्ष्मी शब्द है पाली में उसको लक्ष्मी बोलते हैं, यानी लाखों की मलिका, लाखों की मालकिन, लाखों वाली, या यानी मैं लाखों वाली। माँ माने मैं होता है और लख माने लख। लख का मतलब एक लाख आज बोलते हैं, पर पहले ये अनगिनत हुआ करता था जो गिने ना जा सके। और क्या थी धन लक्ष्मी। धन लक्ष्मी यंत्र आपने सुना भी होगा, धन लक्ष्मी मशीन जहां से धन पैदा होता है, यानी धई और धान पैदा होता है। तो ऐसे धन लक्ष्मी यंत्र खेतों में बिखरे पड़े जिनको हल बोलते हैं। ये जो हल है, ये हल ही हमारा असली धन लक्ष्मी यंत्र है। इसी से धान पैदा होता है, इसी से दही पैदा होता है। और एक धान डालो तो 400 धान पैदा हो, पैदा हो जाते हैं, एक गेहूं डालो तो 40 गेहूं पैदा हो जाते हैं। तो ये ओरिजिनल हमारा धन लक्ष्मी यंत्र है। और इसमें जो फावड़ा लगा रहता है आगे, जो इसमें धातु का जो इसमें जो पूरी आर होती है, उसी आर को बाद में धन लक्ष्मी यंत्र बनाकर उस पर कुछ गोद गाद कर लिखकर लोगों ने उसको बनाना शुरू किया। क्या से क्या बन जाता है, व्यापार होना चाहिए, पैसा होना चाहिए, हर चीज़ बदल जाती है, बन जाती है। <clears throat> तो बात करेंगे कि मुहूर्त जो निकलता है लक्ष्मी पूजन का, क्योंकि पूजन माने होता है पूरी जानकारी, यानी पीले कपड़े वालों की जानकारी। इसको पूजन या पूजती या पूजेती या पूजामी या पूजेती या पूजा, ये सबसे मिलके बना है। पहले ये शब्द नहीं होता था, पर जब पीले कपड़े वाले लोग आए तो उनकी जो जानकारी होती थी तब से कहा कि पूज लो, यानी कि पूरी जानकारी ले लो, पीले कपड़े वालों से पूरी जानकारी ले लो। उसको पूजेती बोलते हैं, पूजा बोलते हैं।
तो मुहूर्त कौन निकालता है? तो क्या मुहूर्त निकालता है? होली का मुहूर्त होता है कि होली जलेगी तो इतने बजकर इतने मिनट इतने सेकंड पर होली का मुहूर्त है, इतने बजे से इतने बजे तक। राखी अगर बंधेगी तो राखी का मुहूर्त इतने बजे से लेके इतने बजे तक है। अगर जल चढ़ेगा तो इतने बजे से लेके इतने बजे तक मुहूर्त है। दीपावली पे अगर पूजन होगा, बेशक लक्ष्मी का या बुद्ध की माता कह सकते हैं या कुछ और भी हो सकता है, पर समय आप देखिए कि इतने बजे से लेके इतने बजे तक पूजन शुभ होता है। ये जो समय निकलता है ये सेकंडों में होता है, मिनटों में होता है। पर जब घड़ी नहीं थी, जब सेकंड नहीं था, जब मिनट नहीं था, तब कैसे होता था? और जब घड़ी आई तो ये कन्वर्ट कैसे हो गया? ये सोचने का विषय है। समण संघ इसीलिए खास खास जानकारी देता है कि सोचिए उस बात को कि पुराने समय में समय की जो माप थी उसको पहर से करते थे। आज भी हम बोलते हैं सुबह का पहर, दो पहर, तीन पहर, चार पहर, आठ पहर, इनको पहर के नाम से बोला जाता है। तो ये जो पहर हैं, यानी हमने जो उसको क्वार्टर में तोड़ा हुआ है दिन को पूरे को, उसको हम पहर के हिसाब से अंदाजे में बोलते थे। पुराने समय घड़ी नहीं थी, घड़ी बनी भी नहीं, सूरज की रोशनी देख के हम पहर बोला करते थे। तो अगर मुहूर्त निकलते पुराने, अगर मुहूर्त होते और पूजा पाठ होती बहुत पुरानी, तो क्या बोलते? रात के तीसरे पहर में मुहूर्त निकला है, सुबह के दूसरे पहर में मुहूर्त निकला है, या तीसरे पहर में और चौथे पहर के बीच में ये मुहूर्त निकला है, ऐसे बोला जाता। जैसा कि हम पुराने फेस्टिवलों में देखते हैं कि वो पड़वा को पढ़ते हैं या अमावस को पढ़ते हैं या पूर्णमासी को पढ़ते हैं, वो 20 नवंबर को नहीं पढ़ते, वो 12 अक्टूबर को नहीं पढ़ते, वो 12 नवंबर को नहीं पढ़ते। ये नवंबर, अक्टूबर, दिसंबर बदलते रहते हैं, पर पूर्णमासी, अमावसवा या अठवीं या दसवीं या चतुर्दशी या तेरहवीं या तेरस ये नहीं बदलते, एकासी या द्वासी ये नहीं बदलते। इसका मतलब ये पुराने फेस्टिवल हैं उस समय के, जब हम समय की माप को इस तरह देखा करते थे। और अगर आज इनके मुहूर्त निकलते हैं तो घड़ी आ चुकी है, उसके बाद ये मुहूर्त निकलने शुरू हुए हैं। आपको कहीं कोई नहीं सिस्टम मिलेगा जो ये बता सके कि पहर का कैसे रूपांतरण कैसे मिनट और सेकंड में हुआ और किसने मिनट और सेकंड में किया और कब मिनट सेकंड में पहर से बन गया। कोई नहीं बताएगा आपको, क्योंकि है ही नहीं कहीं। पर एक जो सोचने वाली बात है वो ये है कि आपको ये मुहूर्त जो बताता है आप मान कैसे लेते हो, आप पूछते क्यों नहीं? और ये मुहूर्त कौन निकालता है, ये समय कौन निकालता है और कहां से निकालता है और क्या सोच के निकालता है? और बुद्ध साल में, बुद्ध काल में वो कहाँ था और ashok काल में वो कहाँ था और चंद्रगुप्त के काल में वो कहाँ था और अब 400-500 साल पहले तक वो कहाँ था?
ये सोचने का विषय है, क्योंकि आप सीधा घड़ी पूछ लोगे, कौन सी घड़ी में देख के सेकंड बताए और मिनट बताए, क्योंकि सेकंड और मिनट हमारी भाषा नहीं है। सेकंड और मिनट यूरोप की भाषा है, घड़ी वहाँ से बन के आई है। तय समय इंटरनेश इंटरनेशनल जो स्टैंडर्ड टाइम सेट हुआ है वो वहाँ से तय हुआ है, जब सारे वैज्ञानिक बैठे हैं, तो उससे पहले क्या था? तो कौन निकालता है कि आपकी शादी का मुहूर्त फलाने फलानी डेट को फलाने फलाने सेकंड में फलाने फलाने टाइम में है? और सारे मुहूर्त जो हैं वो रात में क्यों निकलते हैं, दिन में क्यों नहीं निकलते? और जो सिखों के दिन के बारह बजे शादी होती है उनकी शादियाँ कैसे सफल होती हैं? तो कौन निकालता है कि शादी जैसा अच्छा काम रात के अंधेरे में करना है? कौन कहता है इस बात को कि आपके बच्चे का जो जन्म है, जन्म के बाद में उसका ये पोथी पत्रा है और ये बनेगा? कौन कहता है कि आपके बच्चे का ये मंगल कार्य इतने बजे से इतने बजे तक शुभ है और इतने बजे से इतने बजे तक अशुभ है? और कौन कहता है कि आपके बच्चे का नामकरण कोई और रखेगा? तो सारी चीज़ ही मानसिक गुलामी में हमारी हैक हो चुकी हैं, हमारे हाथ से जा चुकी हैं। यहाँ तक कि हमारे बच्चों का नाम भी कोई और रखता है, हमारी शादी का टाइम भी कोई और फिक्स करता है, हमारे शादी की जगह भी कोई और फिक्स, फिक्स करता है, हमारे जो फेस्टिवल है उन पे भी दूसरों का राइट है, वही उसका टाइम फिक्स करते हैं, वही उसका मुहूर्त निकालते हैं और वही बताते हैं क्या करना है और क्या नहीं करना है। और उन्होंने ही सारी सामग्री बना रखी है कि आपको क्या खाना है, क्या पीना है, कैसे आया है, कैसे गया। पर जिन्होंने ये किया है वो बुद्धिमान लोग तो नहीं है। अगर वो बुद्धिमान होते तो भारत कहीं का कहीं पहुँच गया होता। तो ये जो चीज़ें हैं जो परंपरा में चल रही हैं, ये आई पुरानी हैं, पर ये किसी के कब्जे में है और ये बदली गई हैं। ये बात तय हो जाती है इस बात से जब आपको पता चलता है कि मुहूर्त का समय सेकंड में और मिनट में है, पहर में नहीं है, दोपहर में नहीं है, एक पहर में नहीं है, तीन पहर में नहीं है, चार पहर में नहीं है, आठ पहर में नहीं है, ना रात के पहर है ना दिन के पहर है। इससे बात को क्लियर हो जाती है। तो आपको अच्छी तरह ये समझना पड़ेगा कि आप अपने फेस्टिवल का मुहूर्त या समय क्यों नहीं मुकर्रर करते, क्यों नहीं तय करते, क्यों नहीं फिक्स करते, क्यों नहीं आपके पास में आपके सारे के सारे फेस्टिवल्स की लिस्ट आती है और क्यों नहीं आपके सारे के सारे फेस्टिवल के या क्रियाकलाप का लेखा जोखा आपके पास है। क्योंकि अगर सबका लेखा जोखा आपके पास हो जाएगा और आप उसको बनाने लगेंगे और फेस्टिवल का टाइम आप सेट करने लगेंगे और फेस्टिवल कैसे बनाना है ये आपको याद आ जाएगा, तो आपको ये भी याद आ जाएगा कि फेस्टिवल आपके हैं। तो आपको याद ना आ जाए कि फेस्टिवल आपके हैं और आप फेस्टिवल के मालिक हैं, क्योंकि फेस्टिवल के मालिक होने से आपको ये याद आ जाएगा कि आप भारत की संस्कृति के, संस्कृति के, भारत की कल्चर के मूल मालिक हैं। तो आपको ये भी याद आ जाएगा कि आप समण हैं और आपको ये भी याद आ जाएगा कि हर चीज़ आपकी है। इसलिए दूसरा कोई बताता है कि सात बज के आठ मिनट पर इतने सेकंड में आपने ये काम करना है और आप आँख बंद करके मान लेते हो, क्योंकि आप सारे काम दूसरों पर डिपेंड है। आप शहंशाह बन के बैठे हो, आप राजा बन के बैठे हो, आप मालिक बन के बैठे हो और के नौकर काम करके हमें टाइम बताएँगे, और इसी काम कराने के चक्कर में आप मानसिक गुलाम हुए पड़े हैं।
तो पूरे भारत में जो आज के समय हमारे संत हैं या जो भिक्खु हैं या जो फेस्टिवल का हिसाब रखते हैं या जो इन चीज़ों का हिसाब रखते हैं, वो नहीं करते कुछ भी, वो नहीं बताते कुछ भी, उनका काम ही है। और जो बुद्ध कल्चर के भिक्खु हैं उनका तो काम ही है कि वो बताएं कि किस किस डेट में क्या क्या और किस किस समय क्या क्या करना है और कैसे कैसे करना है, उनको बताना चाहिए। और जो और संतों के मतों के संत बैठे हुए हैं वो अपना कैलेंडर निकालें, वो अपनी बातें करें, पर वो बताते नहीं। तो ये क्यों नहीं होता और क्या कारण है, इस पे गौर कर लेते हैं। तो आप ये पाओगे कि वो सारे बिखरे हुए लोग हैं, वो एक दूसरे की टांगें खींचते हुए लोग हैं। जैसे दीपावली का फेस्टिवल है, दीपावली के फेस्टिवल में जो आधे भिक्खु हैं वो ये कह रहे हैं कि ये जो फेस्टिवल है ये झूठा है, सम्राट ashok ने कहीं लिखा नहीं है, कहीं स्तंभ पे लिखा हुआ नहीं है, इसकी कोई कहानी मिलती नहीं है। और आधे भिक्खु हैं वो ये कहते हैं कि धम्म का प्रकाश बुद्ध ने ही फैलाया, दीपदान का जो काम है या दीप जलाने का अत दीप भव से आया हुआ है, दीप हमारा ही है, हमारी ही इजाद है। और ये प्रकाश उत्सव जब बुद्ध वहाँ गए थे तो वहाँ फैला। और जब सम्राट ashok ने चौबीस चौरासी हजार स्तूप जलाए, स्तूपों का उद्घाटन किया तो उस खुशी में जलाए गए। और जब यहाँ जो महावीर हैं उनका जब निर्माण प्राप्त हुआ, उनको जब उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ तो वो भी अमावस्या को रात को ही हुआ, इसलिए ये दीप जलाए जाते हैं। तो एक दूसरे की टांग खींचते रहते हैं पर बैठ के बात नहीं करते। ये भिक्खुओं की हालत है कि वो भिक्खु होते हुए भी आपस में एक साथ बैठ के हमको एक सॉल्यूशन देने को तैयार नहीं है और आपस में लड़ते रहते हैं, क्योंकि सॉल्यूशन के लिए बैठें और बैठ के बात करें तो मेहनत करनी पड़ेगी, तो मेहनत करनी पड़ेगी तो उससे उनको काम का जब मिलेगा तो फिर वो नेतागिरी उनकी बंद हो जाएगी, फिर उनको ये सारे काम करने पड़ेंगे जो संतों के हैं। अभी तो भाषण दिया जाता है और सारे जितने भी हैं सब भाषण देते हैं नेतागिरी का, पर ये जो धार्मिक काम है, ये जो धर्म का काम है, इसका भाषण कौन देगा, इसका हिसाब किताब कौन रखेगा, कौन बताएगा कि पुराने फेस्टिवल ये थे और नए फेस्टिवल ये हैं, कौन बताएगा कि पुराने फेस्टिवलों का क्या किया और नए फेस्टिवल कैसे बने। सारे संतों का मत है, सारे संतों की कहानी है। तो ये काम भी साधारण लोगों को ही करना पड़ेगा। इसलिए साधारण लोगों को ये कहना चाहिए और ये समझना चाहिए कि जिन लोगों ने ये धर्म के काम लिए हैं, संतों के काम लिए हैं, आप बताओ कि ये काम कैसे करना है और कैसे नहीं करना है। पर कोई पूछता नहीं और कोई बताता नहीं। इससे क्या हो रहा है कि हमारी खुद की जो सांस्कृतिक पूंजी है, जो संगति है, जो धरोहर है, हम दूसरे के ऊपर डिपेंड हैं। किसी ने कह दिया कि इस बार दो रक्षाबंधन है तो दो हैं, हमको पता ही नहीं कि रखा किसकी हुई है, बंधन क्या है, कौन से ग्रंथ बांधे, कौन सा tripitika बांधा, कौन सा Suttpitaka बांधा, रक्षाबंधन की क्या क्या बातें थीं, रक्षाबंधन किस दिन आरंभ हुआ, क्यों हुआ, कोई बताने को तैयार तैयार नहीं है। और बताओ तो आधे लोग विरोध में हो जाते हैं, आधे समर्थन में हो जाते हैं। विरोध वाले कहते हैं रक्षा बंधन हमारा त्यौहार नहीं है। हम पूछते हैं भाई हमारा नहीं है तो हमारे लोग मनाते क्यों हैं, ये बताओ। अगर हमारा फेस्टिवल नहीं है तो ये बताओ कि सारे समण लोग इसको क्यों मनाते हैं, तो ये बताओ ये कब से आरंभ हुआ और क्यों हुआ, इसके क्या कारण है क्या नहीं है। कोई तो कारण रहा होगा, कभी तो पहला रक्षाबंधन मना होगा, कभी तो पहली दिवाली पे कोई पूजन हुआ होगा। वो ढूंढ कर लाना पड़ेगा। ढूंढो अपने साहित्य, ढूंढो अपनी कल्चर, ढूंढो अपनी लोक कथाएं, मिलेगा मिलेगा। अगर यहाँ का है तो मिलेगा, पर ढूंढे कौन? उसकी, उसका कटाक्ष करेंगे, उसे उल्टा कहेंगे, उसको सीधा कहेंगे, इसमें तो एनर्जी लगाएंगे, पर सत्य क्या है इसको खोजने में एनर्जी कोई नहीं लगाता। फिर कहते हैं पूजा क्यों कर रहे हो, फिर कहते हैं पाठ क्यों कर रहे हो। जब गली में पटाखे बजते हैं और जब गली में मिठाइयाँ बंटती हैं और जब गली में रोशनी होती है तो हमारे लोगों को कहा जाता है कि आपका नहीं है दिवाली, आप चुप चुप बैठे रहो घर में, तो उसके घर में मातम सा पसर जाता है। बाहर रौनक हो रही है और अंदर मातम पसरा हुआ है, पर उसको कोई ये बताने को तैयार नहीं कि दीपावली उसकी है या नहीं है। नहीं है तो क्यों नहीं है, और है तो कैसे है, और मनाता था तो कैसे मनाता था, और नहीं मनानी है तो क्यों मनानी है। तो उसको सीधा सीधा आदेश पारित करते हैं, इससे विद्रोह हो जाता है, इससे आपस में ही मन मुटाव हो जाते हैं, मना करने वाले के सारे दुश्मन हो जाते हैं और मनाने वाले के दुश्मन वो लोग हो जाते हैं जिन्होंने पूरी तरह से बाइकआउट कर रखा है। तो नुकसान किसका हो रहा है? नुकसान होता है समण संघ का, नुकसान होता है समण समाज का, नुकसान होता है समणों का, क्योंकि हमारे ही खेमे में, हमारे ही घर के अंदर हमारे ही लोग दो धाराओं में टूट जाते हैं और बेकार का झगड़ा, कोई झगड़ा नहीं, इससे कोई फायदा नहीं बेकार के झगड़े में। जब सारी संस्कृति हमारी है, जब सारी संस्कृति हमारी है, जब सारी कल्चर हमारी है, तो फेस्टिवल के पड़ोसी के हो जाएंगे। जब हर एक फेस्टिवल का नाम पाली के अंदर लिखा हुआ है और पाली के अंदर अर्थ बताता है, तो पाली पुरानी भाषा है, तो फेस्टिवल पुराना हुआ नहीं हुआ। पर कोई जरा बहस बहस करने को तैयार नहीं है, सीधे सीधे विरोध पास कर देते हैं। उससे बच्चों के मन मर जाते हैं। बच्चों को समझा दो और बचा दो तो मान जाएंगे, पर बिना बताए उनको डांट डपट के अगर आप चुप करोगे तो नहीं होते। यही कारण है कि लोगों ने फेस्टिवल मनाने बंद नहीं किए, पर झूठ बोलना शुरू कर दिया। जो लोग Ambedkarite है, buddhist है, उसके बच्चे जब दिवाली मनाते हैं, होली मनाते हैं, रक्षाबंधन मनाते हैं या कोई फेस्टिवल मनाते हैं, और उससे कोई और पूछता है अरे तुम फेस्टिवल मनाते हो क्या, तो झूठ बोल देता है, नहीं नहीं हम तो नहीं मनाते, वो बच्चा एक आध एक आध खेल खा लेता है। अच्छा बच्चों की तो कोई बात नहीं। अरे बच्चों की ही तो बात है, उसके संस्कार में चला गया है, उसके संस्कार में आ गया तो उसको सही बात बतानी चाहिए, पर नहीं बताते। सारा मार्केट भरा हुआ है समणों से, सारे मार्केट में समण लोग खरीदारी करते हैं, पर उनको सच्चाई कोई बताने को तैयार नहीं है। तो सच्चाई के भागने से सच्चाई छुपती नहीं, और झूठ को कितना ही धो लो वो झूठ रहता है, वो कभी जाता नहीं। इसलिए हमको तर्क करना चाहिए, हमको वितर्क करना चाहिए, हमको अच्छी तरह से बैठ के बात करनी चाहिए।
पर बैठ के बात करने का सेंट्रलाइज सिस्टम नहीं है कहीं भी। किसी भी भिक्खु के पास में भिक्खुओं के मठ अलग अलग हैं और वो भिक्खु एक साथ बैठने को तैयार नहीं है। संतों के मठ अलग अलग हैं, वो संत एक साथ बैठने को तैयार नहीं है। और जो संस्कृति का काम करते हैं, संस्कृति का काम करते हैं, बुद्धिजीवी हैं, उनकी भी कोई सभा नहीं है जो फेस्टिवलों को एक लाइन में एक साथ बता दे। छः साल, सात साल पहले एक बार कोशिश की थी इंडिया हैबिटेंट सेंटर के अंदर, सोशल स्कूल है यहाँ पर, उसके अंदर एक रूम बुक कराया था, उसके अंदर दिल्ली के कुछ ऐसे लोग बुलाए जो संस्कृति में काम करते हैं या कहीं भारतीय बौद्ध महासभा में काम करते हैं या जानकार हैं। उनको ये कहा कि भाई हमको एक सिस्टम बना लेना चाहिए जिससे हम अपने लोगों को ये बता सकें कि ये फेस्टिवल की ये बात है, ये फेस्टिवल ऐसे मनाना है और ये फेस्टिवल हमारा है या नहीं है। उनको एक राय और एक बात बतानी चाहिए। हमारे लोग इंतजार कर रहे हैं कि उनका कोई सिस्टम को बताए। बाबा साहब Ambedkar चले गए इसलिए सिस्टम नहीं बन पाया। अगर बाबा साहब Ambedkar रहते तो वो पूरा सिस्टम दे के जाते और लोग उसको मानते, क्योंकि उनकी मान्यता बहुत जबरदस्त थी और वो हमारा काम बन जाता। सिस्टम कोई भी होता पर वो एक होता और मान्य होता तो उसी में जीत हो जाती है। इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप किसी फेस्टिवल को माने या ना माने, फर्क इससे पड़ता है कि सारे लोग या तो माने या सारे लोग नहीं माने। पर जब आधे लोग नहीं मानते और आधे लोग मानते हैं तब सिस्टम फेल होता है, तब हमारी गुलामी बढ़ती है, क्योंकि हम आपस में ही उलझ जाते हैं और जिनके मंसूबे पूरे हैं वो अपने मंसूबे पूरे करके ले ले जाते हैं। तो इस दुविधा से निकलना चाहिए। इस दुविधा से निकालने के लिए जो यहाँ समण संघ की जो समण संघति कमेटी बनी हुई है वो ये काम शुरू कर रही है, पर उसके पास में अच्छे लोगों की जानकारी कम है। अच्छे लोग अभी जिनके पास जानकारी है वो जुड़ नहीं पा रहे हैं, तो अच्छे लोगों को आगे आना चाहिए। अगर कहीं कोई और सिस्टम बनाना है तो समण संघति कमेटी उसमें इन्वॉल्व हो जाएगी, क्योंकि समण संघ का कोई अहम वहम नहीं होता, कोई ईगो नहीं होता। और अगर कोई कहीं नहीं जुड़ रहे हैं तो समण संघ की जो संघति कमेटी है उसमें आके और ये सारे फेस्टिवल फिक्स कर लेने चाहिए। और जितनी जल्दी फिक्स कर रहे हैं, जितनी जल्दी इनको निश्चित कर लें, उतना ही बेहतर होगा समणियों के लिए, समणों के लिए, बच्चों के लिए, परिवार के लिए, और मैं कहूँगा देश के लिए भी, क्योंकि उससे हमारी जो ऊर्जा आपस में उलझती है, जो ऊपर आपस में लड़ते हैं, वो ख़त्म हो जाएंगे। तो इसके लिए सभी जितने भी संत हैं, जितने भिक्खु हैं, जितने भी मठ बना के रहते हैं, उन सबसे ये आग्रह है, ये निवेदन है कि आप सब हमारे वेलफेयर के लिए इकट्ठे होके आइए। ये अलग-अलग मठ बना के मत रहिए, अलग-अलग मत बैठिए, एक साथ बैठिए। और आपका काम है धम्म को चलाना, संखति को चलाना, संखति के बारे में जिक्र करना, चर्चा करना।
आपका काम राजनीति के बारे में बोलना नहीं है, आपका काम जो पॉलिटिक्स है उसके बारे में बोलना नहीं है, आपका काम अर्थव्यवस्था के बारे में बोलना नहीं है, देश के अंदर राजनीति में क्या चलता है, पार्टियाँ क्या करती हैं, क्या नहीं करती हैं, इसके बारे में नहीं है। आपका काम है जो संखति, जो सांस्कृतिक कल्चर है, जो राजनीति से बहुत बड़ी है और विशाल है, जो आर्थिक तंत्र से बहुत बड़ी और विशाल है, उसको संभालना। इसलिए आपने चीवर पहना, इसलिए आप संत बने, इसलिए आपने जो गुरुओं की वाणी है उसका उसका प्रण किया, और ये काम वो करते नहीं। इनफैक्ट ये काम कोई करता नहीं। भारतीय बौद्ध महासभा का काम था कि वो बौद्धों के नियम बना के दे, बौद्धों के फेस्टिवल बना के दे, पुराने फेस्टिवल को खोले और उनके रहस्य बताए और सारी बात बताए। पर भारतीय बौद्ध महासभा ने कोई काम ऐसा नहीं किया जिससे कि बौद्धों का उद्धार हो सके, या जो और जो संत हैं हमारे, उन्होंने कोई ऐसा नहीं बताया कि वो बता सके क्या है क्या नहीं है। इस अभाव में हम जी रहे हैं तो सोशल मीडिया पे टकराव होता है, तो सोशल मीडिया पे मन मुटाव होता है। मुझे अच्छी तरह याद है जब 2018 में पहली बार दीपावली या जो धम्म प्रकाश उत्सव है उसकी जब वीडियो मैंने बनाई थी, तो मेरे साथ के कई लोग टिन्न हो गए, कई लोग बड़े नाराज हो गए। मैंने कहा भाई नाराज क्यों होते हो, आओ तर्क वितर्क कर लेते हैं। तुम ये प्रूव करो कि ये नहीं होता है और मैं ये प्रूव करता हूं कि ये हमारे लोगों का है। तर्क वितर्क में जो बात सामने आएगी निकल के उसको मान लेंगे। पर तर्क वितर्क करने नहीं आते, विरोध करने आते हैं। विरोध करना आसान है, तर्क वितर्क करना मुश्किल काम है, क्योंकि उसमें दिमाग लगाना पड़ता है, उसमें पढ़ना पड़ता है। इसलिए जितने भी विरोध करने वाले हैं मैं उनसे निवेदन करूंगा, अरे भाई विरोध ना करो, तर्क वितर्क करोगे तो फायदा होगा। डॉक्टर Ambedkar ने तर्क वितर्क करके संविधान बनाया, बुद्ध ने तर्क वितर्क करके विनय पिटक और Suttpitaka बनाया, सम्राट ashok ने तर्क वितर्क करके ये पूरा शासन जीता। ये तर्क वितर्क की जो हमारी विद्या है इसको मत खो, इसको करोगे तो हर चीज निकल आएगी। तर्क वितर्क वो समुद्र का मंथन है जिससे समुद्र के सारे हीरे बाहर निकल आते हैं। तो तर्क वितर्क करना चाहिए। इसलिए समण संघ बार बार इन्वाइट करता है, आइए और आके बैठिए। आज हमारे एक साथी, पुराने साथी bamcef के 35 साल काम करने वाले आए, उनसे बड़ी गहन चर्चा हुई। 25 लोगों ने आज हमने पूरा दिन लगाया। पूरा दिन लगाने के बाद में संक्षेप में सार में आपको बताता हूं कि क्या समझ में आया और क्या बात हुई। समझ में ये आया कि bamcef के लोगों को अभी भी लगता है कि वो क्रांति कर डालेंगे, उनको लगता है कि bamcef ही सॉल्यूशन देगा। मैंने उनसे कहा कि देखो 35 साल में तो प्यार हो जाता है किसी संस्था से, किसी ऑर्गेनाइजेशन से, जिसमें जवानी में आदमी आया हो और बुढ़ापा आ गया हो, वो अपनी संस्था को कैसे छोड़ेगा। लोग अगर एक मकान में 4 दिन रह, रह लेते हैं तो उसकी ईंटों से प्यार हो जाता है। आप तो एक संस्था में जिसमें 35 साल लगाए हैं और आप बता रहे हो कि आपने उसमें इतना पैसा खर्च किया, इतना पैसा दिया और ये सब चीज़ें आपने बनाई हैं, तो आप तो उस पर यकीन करोगे करोगे। कोई अपने बच्चे को बेयकीनी कैसे कर सकता है? ये तो बात समझ में आती है। पर आप थोड़ा सा bamcef से ऊपर हटके देखो और सोचो और इस बात को समझो कि सोसाइटी के अंदर, सोशल मूवमेंट के अंदर, पॉलिटिकल मूवमेंट के अंदर, रिवोल्यूशन के अंदर, साइंस के अंदर, दुनिया के अंदर एक चीज़ जो काम करती है उसको कुछ समय बाद पुराना होना ही पड़ता है। चाहे वो मोबाइल हो, चाहे वो कंप्यूटर हो, चाहे वो साइकिल हो, चाहे वो मोटरसाइकिल हो, चाहे वो स्कूटर हो, चाहे हवाई जहाज़ हो, चाहे खेती का तरीका हो, चाहे मनुष्य के कपड़े हों, चाहे उसका घर हो, चाहे उसका पढ़ाई का सिस्टम हो या उसके खाने का सिस्टम हो, बदलाव जीवन की नैसर्गिक क्रिया है। और चाहे जब ये बदलाव जीवन की नैसर्गिक क्रिया है, प्राकृतिक प्रक्रिया है, तो आप उससे अपने संगठन को कैसे बिना बदलने से बचा सकते हो, कैसे बचा सकते हो कि वो ना बदले? तो बदलना उसकी नियति है, बदलना उसकी प्रक्रिया है। पर bamcef अगर बदलने को तैयार नहीं है तो जो बदलने को तैयार नहीं है वो खत्म हो जाते हैं। नोकिया इतनी बड़ी कंपनी थी टेलीफोन की, पर उसने बदलाव नहीं किए, वो खत्म हो गई। फिलिप्स इतनी बड़ी कंपनी थी पर उसने बदलाव नहीं किए, वो खत्म हो गई। जो कंपनियां मॉडिफिकेशन में नहीं जाती, बदलाव को एक्सेप्ट नहीं करती हैं, वो खत्म हो जाती हैं। जो जीव बदलाव को एक्सेप्ट, एक्सेप्ट नहीं करते, बदलाव में नहीं ढलते, अपने आप को नहीं बदलते, वो प्रकृति से लुप्त हो गए, विलुप्त हो गए, खत्म हो गए वो। जो व्यक्ति जो काम करता है अगर वो बदलाव को एक्सेप्ट नहीं करेगा तो जल्दी मर जाएगा। और जो संगठन या जो राजनीतिक पार्टी या जो संघ या जो जितनी भी चीज़ें इकट्ठा करने की हैं, अगर वो अपने आप में लगातार लगातार बदलाव नहीं करेंगी और लकीर की फकीरी करेंगी और परंपरा बना देंगी लगातार, तो वो ख़त्म हो जाती हैं। बहुत ख़त्म हो गए और बहुत ख़त्म हो जाएंगे। बात हुई उनसे, अच्छे लोग हैं, बढ़िया लोग हैं, मेहनत कर रहे हैं, हमारी बातों का कितना असर पड़ेगा हमें पता नहीं, पर हमारा फ़र्ज़ था कि उनको बताएं कि भाई सबको इकट्ठे होने की ज़रूरत है और बिना इकट्ठे हुए कोई बचेगा नहीं और समण संघ भी नहीं बचेगा। हमने उनको ये भी बता दिया कि अगर सारे इकट्ठे नहीं हुए तो समण संघ भी नहीं बचेगा, क्योंकि जब सब इकट्ठे ही नहीं होंगे तो बचेगा कौन? सब लोग अलग-अलग जाएंगे तो समण संघ इकट्ठा किसको करेगा? ये कोई आदमी पैदा तो करेगा नहीं। सारे लोग यहीं हैं और यहीं इकट्ठे करने हैं, तो हम तो सिर्फ बता रहे हैं कि इकट्ठे हो जाओ, इकट्ठे हो जाओ। अगर आप लोग नहीं इकट्ठे होते हैं तो जो अच्छे कार्यकर्ता हैं वो इधर इकट्ठे हो जाओ, और ज़्यादा इकट्ठे हो जाएंगे तो फिर उनको कहेंगे भाई जो थोड़े-थोड़े लोग हैं वो इकट्ठे हो जाओ, या आप सब लोग इकट्ठे हो जाओ, पर इकट्ठा तो सबको होना पड़ेगा, इसके बिना तो कोई नियति नहीं है। इस बात को तो सबने माना कि बिना इकट्ठे हुए बात नहीं बनेगी, और सबने इस बात को भी माना कि हाँ ये बात ठीक है कि हमको संगठनों से ऊपर उठ के अब बात करनी चाहिए। कह के गए हैं, मान के गए हैं। हमारे वहाँ 24 समण संघी थे, सारे समझदार हैं, सारे लोग हैं। 3 हमारी बहनें भी आई थीं, जबकि दिवाली का फेस्टिवल है, बच्चों के लिए कुछ खरीदारी भी करनी पड़ेगी, फिर भी वो आई और बहुत अच्छी तरह से मीटिंग हुई। तो उस मीटिंग में हमें ये आइडिया हो गया कि हमको काम की स्पीड और बढ़ानी है। क्यों बढ़ानी है?
क्योंकि काम ज़्यादा करेंगे तो ज़्यादा इकट्ठे होंगे, तो ज़्यादा इकट्ठे होंगे तो लोगों का भरोसा बढ़ेगा, और लोगों का भरोसा जब बढ़ेगा तो लोग फिर हमारी बातों को सुनेंगे और समझेंगे और इकट्ठा होने की कोशिश करेंगे। इसलिए जो हमारा 11 फरवरी तालकटोरा स्टेडियम में संत समण संत समागम है, उसकी थीम के बारे में उनको बताया कि देखो, हमारे संतों को कोई इकट्ठा नहीं करता और संत अलग-अलग रहते हैं सारे, और वो एक साथ आने का सोचते भी नहीं हैं। जो गुरु रविदास जी थे उनके समय में संत इकट्ठे हुए थे, उसके बाद से संत नहीं इकट्ठे हुए। तो संतों को कौन इकट्ठा करेगा? संत तो संत होते हैं, वो इकट्ठे उन्हें करो या ना करो, पर करने वाले तो साधारण लोग ही होते हैं। तो हम समण संत में जो समागम कर रहे हैं उसका ये फ़ायदा होने वाला है कि बहुत साल बाद, 400-500 साल बाद सारे संत एक साथ बैठेंगे तो एक मीठी धारा बहेगी। संतों के आपस में जो दूर दूर के रिश्ते हैं वो पास आएंगे। संतों को ये समझने में आसानी होगी कि भाई सारे संत एक ही होते हैं। संतों के जो चेले हैं, संतों के जो भक्त हैं, संतों के जो अनुयायी हैं, संतों को जो मानने वाले हैं, वो आपस में बैठेंगे तो उनके मन से ये बात निकलेगी कि हमें दूसरे संत के यहाँ भी जो हम नहीं जाते हैं हमको जाना चाहिए। जो बैरियर है वो टूटेंगे, जो बर्फ़ है वो पिघलेगी। लोग एक दूसरे के आश्रम में आएंगे जाएंगे तो उनके आश्रम जुड़ेंगे, उनके मठ जुड़ेंगे, उनके डेरे जुड़ेंगे। डेरे जुड़ेंगे तो उनके लोग जुड़ेंगे, तो संत जुड़ेंगे। तो जुड़ने जोड़ने का काम आगे बढ़ेगा, और जुड़ने जोड़ने का काम आगे बढ़ेगा तो समस्याएं अपने आप हल होनी शुरू हो जाएंगी। संतों की भी, संतों के भक्तों की भी, संतों के अनुयायियों की भी और साधारण लोगों की भी, सभी की जितनी भी परेशानियां हैं वो दूर होंगी, क्योंकि संगठन में शक्ति होती है। संघे शक्ति युगे युगे, यानी युग युग करके, योग योग करके, जोड़ जोड़ के संघ में शक्ति आती है। तो जब, जब संघ में शक्ति आती है तो हमको तेजी से काम करना चाहिए। तो दिल्ली आने के लिए सबको पता है कि क्या करना है। 350 रुपये अपना खर्चा देना है जो वयस्क लोग हैं, जो एडल्ट लोग हैं, जो बालिग लोग हैं, और एक सौ पचहत्तर रुपये उनको देना है जो नौजवान हैं, तरुण हैं और जो यंग हैं, जो युवा हैं, उनको देना है एक सौ पचहत्तर रुपये, यानी आधा, 10 साल से 20 साल के बच्चों को। और जो 10 साल से छोटे हैं उनको देना है 25 रुपये। और यहाँ जो भिक्खुणी या संत आ रहे हैं उनसे कोई खर्चा नहीं लेना है। जो भी संतों को लेके आ रहे हैं या भिक्खु और भिक्खुणी को लेके आ रहे हैं उनका कोई खर्चा नहीं है। वो हम सब जो ये इकट्ठा कर रहे हैं वो उसी में से खर्चा उनका निकलेगा। इसलिए इसके आने का रजिस्ट्रेशन कराना होता है ताकि सब पता रहे कि कितने समण आ रहे हैं, कितने नहीं आ रहे हैं। तो दिवाली का कल अवसर है, आप अपने रिश्तेदारों के, अपने दोस्तों के, अपने जो प्यारे मित्र हैं उनके, जो पड़ोसी हैं उनके, और जो आपको लगता है कि मिशनरी आदमी है या कोई संत है या कोई भिक्खु या भिक्खुणी है, तो उनको निवेदन करें कि आपको चलना है। और अपनी टिकट जो दूर से आ रहे हैं वो अभी से बुक करा लें, क्योंकि बाद में टिकट मिलेगी नहीं।
और जो महाराष्ट्र से भिक्खुणी भिक्खुणी आनी है उनका टिकट का रिजर्वेशन हो गया है, भिक्खु वहाँ से आ रही हैं, भिक्खुणी वहाँ से आ रही हैं, तो अपने अपने संतों का भी रजिस्ट्रेशन करा लें। रजिस्ट्रेशन कराने का तरीका यह है कि आप चाहें तो यहाँ पोर्टल पर बता दें या कोई फ़ोन नंबर जो दे रखे हैं उस फ़ोन नंबर पर बात कर लें और वहाँ से फ़ोन पर बात करके अपनी बुकिंग करा लें। उसका फ़ायदा ये होता है कि जो तैयारी करने वाले श्रमण संघी हैं उनको ये पता रहता है कि कितनी सीटें वहाँ लगानी हैं, कितनी वहाँ दरी बिछानी है, कितने लोगों का खाना बनना है, कौन कहाँ से आएगा, उनमें ड्यूटी लगती है जो बाहर से लोग आते हैं, जिनको दिल्ली में रुकने की चाहिए, रुकने की सुविधा चाहिए। आज बात हुई है हमारे एक कबीर आश्रम है, उसमें जगह है, वहाँ रजाई गद्दे पड़ जाएंगे। एक हमारा पालम में Ambedkar भवन है, वहाँ रजाई गद्दे पड़ जाएंगे। और एक विकासपुरी में बुद्ध विहार है, वहाँ की टीम आई थी। तीनों लोग आ जाए और तीनों ने कहा कि कितने भी लोग आ जाएं हम एडजस्ट करेंगे। ये तो तीन जगह हैं, इसके अलावा बहुत सारी जगह हैं, जो लोग जितने आना चाहें वो आ सकते हैं। रुकने का, खाने का आपको डायरेक्ट उनसे बात करनी पड़ेगी। हमने बोल दिया है कि जो रुकनेगा उसके खाने का, रुकने का आप डायरेक्ट बात करो। वो कमेटियाँ, वो बुद्ध विहार, वो Ambedkar भवन अपनी तरफ से सेवा देना चाहते हैं, फ्री देना चाहते हैं, उनकी इच्छा है। सेवा के बदले में कुछ लेना चाहते हैं, उनका मैनेजमेंट है। पूरा पैसा लेना चाहते हैं, उनकी व्यवस्था है। आप सीधे उनसे बात करें, जितने लोग जितने दिन रुकना चाहें आप सीधे बात करें। सब लोग यहाँ सेवा करने के लिए तैयार हो रहे हैं। लगातार काम बढ़ रहा है, काम बहुत अच्छी तरह से चल रहा है, मीटिंगें बहुत चल रही हैं, बहुत बढ़िया तरीके से संगति होने वाली है। आप अपनी बुकिंग कराएं और बड़ा उल्लास रहेगा, क्योंकि फरवरी का जो 11 फरवरी है उस दिन मौसम भी बहुत बढ़िया रहता है, धूप बहुत अच्छी निकलती है और हल्की हल्की ठंड होती है, तो सारे लोग एक साथ खुशी के मारे, उल्लास के मारे वहाँ रहते हैं। कल दीपावली है और दीपावली पे कल हम शाम को बैठेंगे, क्योंकि सब लोग नहा धो के दीपावली पे लगभग 5 बजे तैयार हो जाते हैं। तो 5 बजे हम पोर्टल पे बैठेंगे और 5 बजे से लेके 6 घंटे तक 11 घंटे हम, चाहे आप दीपावली मनाते हैं या नहीं मनाते हैं, पर बच्चे उल्लास में रहते हैं, तो बच्चों का इंट्रोडक्शन होगा, हम आपस में बात करेंगे। हमारा दिन है, फ्री दिन है, छुट्टी का दिन है, तो रिलैक्स रहेंगे, तो एक दूसरे को मंगल कामनाएं देंगे, एक दूसरे से बात करेंगे, एक दूसरे के घर में सब लोगों से वार्ता करेंगे, पूरे परिवार के परिवार आएंगे। ये ये पिछले साल भी ऐसा हुआ था कि दिवाली पे हम लोगों ने परिवार के परिवार आपस में मिले, बातचीत हुई, क्योंकि 5 बजे तक लगभग सभी के परिवार नहा धो के तैयार हो जाते हैं, अच्छे ड्रेसअप हो जाते हैं। तो 5 बजे से हम मिलेंगे और पोर्टल 11 बजे तक 6 घंटे लगभग चलेगा। कोशिश करें कि आप अपने रिश्तेदारों को, मित्रों को लिंक भेजें और उनको बोलें कि यहाँ समण संघ में जो मंगल कामनाएं वो दें या मंगल कामनाएं लें। मिठाई तो कोई खिला नहीं सकता, क्योंकि पोर्टल पे कौन मिठाई खिलाएगा, बहुत ज़्यादा होगा तो हाथ को आगे ऐसे कर देगा और हाथ को आगे कह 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 के मिठाई खा लो, पर हाथ के आगे रहने से मिठाई तो नहीं आती, पर मुंह मीठा देख के हो जाएगा। मीठी बात करते तो मुंह मीठा हो जाता है, तो वो भी हम काम करेंगे। और इससे पहले हमारी सुबह स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग रहेगी, जो सुबह 6 बजे से है। स्टैंडिंग कमेटी वालों को सबको पता है, स्टैंडिंग कमेटी वाले सुबह 6 बजे से बैठेंगे मीटिंग में, और बाकी सब लोग शाम को 5 बजे यहाँ हम मीटिंग करेंगे, दीपावली की मंगल कामनाएं देंगे।
किसी वक्तव्य से, मेरी किसी बात से अगर किसी को कोई हानि हुई हो या कोई परेशानी हुई हो तो मैं उससे और संघ से माफ़ी चाहता हूँ। संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि। जय बिरसा, जय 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 पेरियार।